यस डियर स्टूडेंट्स, आइए काम को आगे बढ़ाते हैं। अब अपने को देखना है कि objectives for providing depreciation, prime objectives for providing depreciation are, prime मतलब मेन, इंपॉर्टेंट, कि भाई Depreciation क्यों प्रोवाइड कर रहे हैं, क्या दरकार क्या है। तो अपने को तो पता है कि Depreciation प्रोवाइड नहीं करेंगे तो प्रॉफिट जो है वो ट्रू प्रॉफिट नहीं आएगा, ये तो अपने को पता है, ये डिस्कशन अपने कर चुके हैं पहले। तो ट्रू प्रॉफिट नहीं आएगा ये चीज़ समझ में आ रहा है। तो क्या ये चीज़ जो लिख रहे हैं करेक्ट इनकम मेजरमेंट, दोस्त ये एक और चीज़ समझाना था, ये इंग्लिश लैंग्वेज का कमाल है। एक जगह हम समझते हैं ट्रू प्रॉफिट नहीं आएगा तो हमने इस कॉन्सेप्ट को समझ लिया। अब इसी कॉन्सेप्ट को थोड़ा सा बदल के लिख दिया करेक्ट इनकम मेजरमेंट। तो कुछ बच्चों को लगता है कि ये एक अलग पॉइंट है, ये एक अलग पॉइंट है, पॉइंट एक ही है। तो कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट का जो पॉइंट है वो ये है। लिखने के लिए आप कैसे भी लिख सकते हो। सो दोस्त आपको हमेशा कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी पे ध्यान देना होगा। सो अगर कॉन्सेप्ट ट्रू प्रॉफिट का है कि भाई सही प्रॉफिट आए, तो सही प्रॉफिट आने से इफेक्ट क्या होगा? सही प्रॉफिट आएगा तो ट्रू पोजीशन मिलेगा अपने को, ट्रू पोजीशन ये इसके साथ फॉलो करता है। फिर अपना नेक्स्ट पॉइंट है फंड्स फॉर रिप्लेसमेंट, क्योंकि अपने को पता है कि ये जो एसेट है ये एसेट धीरे-धीरे डिमिनिश हो जाएगा या ख़त्म हो जाएगा, इसका यूज़ जो है ख़त्म हो जाएगा, यूज़ ख़त्म हो जाएगा, इसीलिए तो अपने बोलते हैं यूजफुल लाइफ। लाइफ मतलब हुआ टाइम, कितने समय तक ये एसेट चलेगा, यूज़ होगा। हमने कहा पाँच साल तक यूज़ होगा, अब वो पाँच साल आ गया है, इसका मतलब एसेट मर गया है, डेथ हो गया एसेट का। अब एसेट मर गया है तो जी कोई ना कोई नया एसेट तो चाहिएगा।
दोबारा से शादी करनी होगी भैया, तो शादी का खर्चा दोबारा से होगा, right. So replacement, so replacement का फंड्स चाहिए, तो ये एक तरीका का ये फंड्स इकट्ठा हो रहा है, ठीक है जी। और चौथा पॉइंट क्या है? Ascertainment of true cost of production. जब भी हम कॉस्ट निकालते हैं तो कॉस्ट निकालते समय हम लोग मटेरियल का कॉस्ट लेते हैं, लेबर का कॉस्ट लेते हैं, बट कई बार ऐसा होता है कि जो मशीन लग रहा है, मशीन ये तो भैया फ्री में थोड़ी ना आया था, दो करोड़ रुपया लगा था मशीन का, इमेजिन करिए। तो इस मशीन का ये दो करोड़ हो सकता है दस साल तक चलेगा मशीन, और दस साल में समझ लीजिए हर एक साल एक लाख पीस प्रोडक्शन करेगा, राइट। तो इसका मतलब एक करोड़ रुपया एक लाख पीस का, तो एक पीस का कॉस्ट क्या है? तो ये कॉस्ट हमको कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन जब निकाल रहे हैं तो क्या हम मशीन का कॉस्ट उसमें इंक्लूड कर रहे हैं या भूल जा रहे हैं? तो इसीलिए Depreciation जब हम निकालते हैं तो ये मशीन का जो खर्चा है, इस खर्चे को भी कहीं ना कहीं हम जोड़ लेते हैं कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन में। अगर इसको Depreciation लिखना भूल गए हम तो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन पे ये कॉस्ट नहीं आएगा, और नहीं आएगा तो क्या होगा? अरे वही ट्रू प्रॉफिट नहीं आएगा। तो घूम फिर के साइकिल इतना सही है। सो आइए बहुत आराम से ऑब्जेक्टिव्स फॉर प्रोवाइडिंग Depreciation को थोड़ा सा रीडिंग लगाएँगे। कॉन्सेप्ट आप समझ चुके हो, कॉन्सेप्ट समझ चुके हो, रीडिंग लगाने का काम है, बस एक मिनट रुकिए, पेज को क्लियर करते हैं, अब रीड करते हैं। Prime objectives for providing depreciation are correct income measurement. Depreciation should be charged for proper estimation of periodic profit. Periodic profit मतलब हम लोग बिजनेस को एक एक साल के पीरियड में डिवाइड करते हैं, तो इस पीरियड का प्रॉफिट कितना होगा, इस पीरियड का, दैट इज वन ईयर। तो इस वन ईयर में जो मशीन खर्चा हुआ है इसका वैल्यू जो है डिवाइडेड बाय, अगर पाँच साल मशीन चलना है, ये पाँच करोड़ है तो एक साल का एक करोड़, ये जो वैल्यू है ये इस पीरियड में प्रॉफिट जो निकालेंगे Depreciation होना ज़रूरी है। तो ये बात मैं कई बार बोल चुका हूँ, वापस एक बार बोला हूँ। Proper estimation, depreciation should be charged for proper estimation of periodic profit. ठीक है, तो ट्रू प्रॉफिट हमने कहा था कुछ देर पहले, कॉन्सेप्चुअल पॉइंट्स अगर आपको समझना है तो ट्रू प्रॉफिट कहा था हमने। सो ट्रू प्रॉफिट मतलब ट्रू पीरियोडिक प्रॉफिट।
अब मैं ये ऐसा क्यों लिख रहा हूँ, क्योंकि ये सब शब्द अगर आप लिखते हो ना, these are the keywords, ये वर्ड लिखते के साथ एग्जामिनर आधा नंबर आपको अवार्ड कर देता है, क्योंकि these are very conceptual words, keywords, और हम लोग क्या ये सब कीवर्ड्स मिस कर जाते हैं और फिर कहते हैं कि भाई नंबर नहीं मिल रहा है। ठीक है, तो मैं आपको बताता रहूँगा कि क्या कीवर्ड्स है, क्या इंपॉर्टेंट वर्ड्स, ये भी बताएँगे हम आपको। सो पीरियोडिक प्रॉफिट और loss in case an enterprise does not account for depreciation on property. आप समझो कि कोई ऐसा महान एंटरप्राइज जो depreciation कैलकुलेट भी नहीं कर रहा है और depreciation को प्रॉफिट एंड लॉस में ट्रांसफर नहीं कर रहा है, नहीं कर रहा है, नहीं कर रहा है, नहीं करेगा तो क्या होगा, अपने को पता है प्रॉफिट सही नहीं आएगा। So does not account for depreciation on property, plant and equipment, it will not be considering loss in the value of property. घुमा के कहा इन्होंने कि प्रॉपर्टी में जो लॉस हो रहा है, जैसे एक करोड़ का मशीन था, अब ये दस लाख का लॉस हो गया, तो अब नेक्स्ट ईयर मशीन का वैल्यू है पॉइंट नाइन जीरो करोड़। तो मशीन का वैल्यू अभी भी हम एक करोड़ रुपया दिखा रहे हैं, बट पाँच साल यूज होने के बाद अब ये मशीन का वैल्यू हो गया पचास लाख या पॉइंट फाइव जीरो करोड़, बट हम तो depreciation दिखा ही नहीं रहे हैं। तो मेरा एक्चुअल मशीन का दाम है आज पॉइंट फाइव जीरो करोड़, बट मेरा बैलेंस शीट बता रहा है कि मशीन का दाम एक करोड़ है। तो क्या बैलेंस शीट ट्रू पिक्चर दिखा रहा है? Why I am using this word true picture? Picture क्या होता है? पिक्चर को हम लोग देख पाते हैं, व्यू कर पाते हैं, राइट? और इन्होंने क्या यूज किया है हमेशा, जब भी बैलेंस शीट बोलेंगे तो हमेशा इन्होंने एक ही चीज यूज किया, balance sheet shows. Balance sheet में क्या होता है? बैलेंस शीट में वही एसेट होता है। अब एसेट में समझ लीजिए प्लांट एंड मशीनरी है जिसको depreciation नहीं किया हमने, तो बोलते हैं कि balance sheet shows the true and fair view. तो व्यू है तो मतलब बैलेंस शीट एक अपने आप में एक पिक्चर है। तो पिक्चर क्या दिखा रहा है बैलेंस शीट का कि मशीन का दाम है एक करोड़, बट मशीन का एक्चुअल दाम कितना है? पचास लाख। तो एक करोड़ क्यों दिखा रहा है? क्योंकि इन्होंने depreciation नहीं किया। तो नहीं किया तो इसका मतलब बैलेंस शीट अपना ट्रू एंड फेयर व्यू नहीं दिखा रहा है। और अगर balance sheet true and fair view नहीं दिखा रहा है तो ऑडिटर will qualify his report. Her corporates का बैलेंस शीट को ऑडिट किया जाता है, जो एक चार्टर्ड अकाउंटेंट होता है, जो ऑडिटर कहते हैं उसको, ठीक है, ये आप आगे पढ़ोगे इंटरमीडिएट लेवल पे। तो ऑडिटर साहब बोलेंगे कि भैया ये कंपनी का जो बैलेंस शीट है ये एकदम गलत है, सही नहीं है। ले भैया, अगर ऑडिटर ने कह डाला कि ये बैलेंस शीट सही नहीं है तो किसकी नौकरी सबसे पहले जाएगी बताइए? किसकी नौकरी सबसे पहले खतरे पे आएगी? भैया अकाउंटेंट की। कि कैसे अकाउंटेंट हो, कैसा काम करते हो, ऐसा घटिया काम किया कि मेरा बैलेंस शीट का पिक्चर एकदम फॉल्स हो गया। नहीं नहीं नहीं, तो इतना ध्यान रखना होता है हम लोगों को, ठीक है। So if in case an enterprise does not account for depreciation on property, plant and equipment, it will not be considering loss in value of property, plant and equipment due to their use in production or operations of the enterprise and will not result in true profit and loss for the period. ठीक है, तो वही बात है, ट्रू प्रॉफिट नहीं मिलेगा अपने को, इस पीरियड का ट्रू प्रॉफिट अपने को नहीं मिलेगा, तो ट्रू प्रॉफिट अपने को चाहिए। तो पॉइंट नंबर वन क्लियर हो गया। आइए पॉइंट नंबर टू में आइए। True position statement, value of property, plant and equipment should be adjusted. Adjusted मतलब एक करोड़ है वैल्यू माइनस बीस लाख Depreciation, तो एडजस्ट करके हुआ अस्सी लाख, तो इसका मतलब है एडजस्टेड, ठीक है। सो एडजस्टेड फॉर Depreciation, और ये सब एडजस्टमेंट कहाँ हो रहा है? प्रॉफिट एंड लॉस में हो रहा है। नहीं सर नहीं, ये बैलेंस शीट में हो रहा है। अरे अच्छा ठीक है, चलो मैं चेक कर रहा था आप लोग जागे हो या सो गए हो। So adjusted for depreciation charged in order to depict the actual financial position. In case depreciation is not accounted for appropriately, ये बार बार बोल रहे हैं कि not accounted for, not accounted for, इसका मतलब ये है कि भैया ढंग से Accounts बनाइएगा, ढंग से Depreciation करिएगा। अगर नहीं करोगे, अगर नहीं करोगे, if, if not accounted for, तो क्या होगा? The property, plant and equipment would be disclosed in financial statements at a value higher than the true value. Of course, ये तो एकदम क्लियर है। अगर हम Depreciation नहीं लगाएँगे तो जो उसकी एक्चुअल औकात है उससे वो ज्यादा पे दिख रहा है बैलेंस शीट पे। एक मशीन खरीदा हमने पचास लाख का, पाँच साल चलेगा, थर्ड ईयर रनिंग, तो दो साल में बीस लाख तो माइनस हो जाना चाहिए था, तो थर्ड ईयर रनिंग में तीस लाख दिखाना चाहिए था स्टार्टिंग ईयर में, बट दिखा क्या रहा है, दिखा रहा पचास लाख। तो हायर दिखा रहा है, एक्चुअल वैल्यू है तीस लाख, बट दिखा रहा है पचास लाख। तो यही बात बोल रहे हैं, तो मैंने ये बात वापस से रिपीट की है, कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर रखिए please. Next point is funds for replacement, generation of adequate funds. Adequate मतलब भैया हमें तो अपनी गर्लफ्रेंड को ना एक डॉल देना है गिफ्ट में, और जो डॉल हमने पसंद किया ना भैया वो दो हज़ार पाँच सौ रुपये की है भैया। भैया भैया मेरे पास सिर्फ पंद्रह सौ रुपया है, सो क्या पंद्रह सौ रुपया एडिक्वेट है? एडिक्वेट मतलब उसको चाहिए कितना, पच्चीस सौ है, कितना पंद्रह सौ। It is not adequate. Why? It is short of one thousand rupees. तो इसीलिए generation of adequate funds, adequate fund मतलब उतना फंड जितना से आप नया मशीन को ला सको, ठीक है। नया मशीन आएगा समझ लीजिए पच्चीस सौ करोड़ का और आपके पास है पंद्रह सौ करोड़, नहीं भैया एक हज़ार करोड़ शॉर्ट है मेरे पास। शॉर्ट है मतलब एडिक्वेट नहीं है, not adequate. So generation of adequate funds in the hands of the business for replacement of the asset at the end of its useful life. जब यूजफुल लाइफ खत्म होगा तभी तो भैया रिप्लेस करेंगे, ठीक है। यूजफुल लाइफ खत्म होगा तभी तो रिप्लेस करेंगे भैया। हमारी धर्मपत्नी मजाक में कहती है कि जब मैं मर जाऊंगी, व्हेन आई डाई, तो आपका क्या है, आप तो किस मेरे मतलब मैं तो मर गई, तो you will replace me with somebody. तो मैंने धर्मपत्नी से कहा कि देखो भैया मैं चाहता हूँ कि मैं सत्तर साल तक जीवित रहूं और मेरे मरने के नेक्स्ट डे तुम मरो। तो ये हमारा जवाब था भाई कि हम आपको रिप्लेस नहीं करना चाहते हैं मैडम, अगर आप चले जाएं हमसे पहले तो हम बर्बाद हो जाएंगे। So this was my method. So दोस्त ह्यूमन रिलेशंस ऐसा होता है कि हम किसी को अगर खो देते हैं ना एक बार, तो बस खो दिया हमने, रिप्लेस नहीं होता, क्योंकि हर व्यक्ति के साथ एक अलग इमोशंस का धागा होता है। बट भैया ये तो मशीन है, मशीन खराब हो गया, सेम टू सेम मॉडल का मशीन रिप्लेस हो जाता है या उससे बेटर मॉडल रिप्लेस हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ एक ही फ़र्क है, इमोशंस नहीं होता भैया यहाँ पर। तो बेटर आने से we are more happy, but relations में कोई बेटर एंड वर्स्ट वाला कैलकुलेशन नहीं होता, क्योंकि इमोशंस जहाँ जुड़ा हुआ है वो बेस्ट होता है, बेस्ट।
<clears throat> तो दोस्तों, रिलेशनशिप में Depreciation ना आए, रिलेशनशिप में क्या आए? सिर्फ अप्रिसिएशन आए। तो ये मेरा आशीर्वाद है, ब्लेसिंग्स है, प्रार्थना है और एडवाइस भी है। ठीक है जी, ये ज़रूरी होता है। देखो, पढ़ाई के साथ साथ ज़िंदगी की बातें बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है, क्योंकि लोग पढ़ाई कर ले रहे हैं, डिग्री ले ले रहे हैं, बट ज़िंदगी में फेल हो जा रहे हैं। How to live life they don't know, और व्हेन दे आर टोटली परेशान, they are committing suicide. Suicide means ending of the life, ending of life. तो यूजफुल लाइफ था इनके पास, आपके ज़िंदगी में यूजफुल लाइफ बहुत बचा था, बट अनफॉर्चुनेटली लोगों ने आपको यकीन दिला दिया या आपने खुद यकीन कर लिया कि अब मेरा कोई यूज़ नहीं है। सुसाइड मतलब बोलते हैं कि अब मेरा ज़िंदगी का कोई यूज़ नहीं है, ना मेरे काम में आ रहा है मेरी ज़िंदगी, ना किसी और के काम में आ रही है, तो मेरा यूजफुल लाइफ ख़त्म हो गया है, ज़ीरो। तो लेट मी डाई टुडे, मैं ज़िंदा क्यों हूँ? Why am I alive, for whom I am I alive, right? तो दोस्तों ऐसा कभी नहीं होना चाहिए, ठीक है। बहुत मुश्किल से ये मनुष्य जीवन मिला है और उसको आप ख़त्म नहीं कर सकते हो। सो, अगर कभी भी किसी भी बच्चे को उल्टा पुल्टा ख्याल आता है तो देखो आप किसके अपने लाइफ को कहीं ना कहीं किसी ना किसी को हेल्प कर सकते हो आप। Someone somewhere is there who will feel very helpful, who will make you feel like a god. एक गरीब बच्चा या गरीब बूढ़ा लाचार खाने को तरस रहा है, खाना नहीं है, अपंग है, अपाहिज है, आप उसको जाके दो रोटी दे दो, उस बंदे को लगेगा कि साक्षात भगवान दर्शन दे दिए हैं एक बच्चे के रूप में, दो रोटी लेकर आए हैं। ये है हमारी संस्कृति। तो आप भगवान नहीं हो, बट उस इंसान के लिए वो आपको भगवान के दृष्टि से देखोगे, देखेगा। तो सोचो आप अभी तक अपने लाइफ को यूजलेस समझ रहे थे और आपने कुछ नहीं किया, आपने किसी को बस निस्वार्थ भाव से हेल्प किया, तो ऑल ऑफ अ सडन एक useful life, somebody is treating you as God. Oh my God, तुम सोचो भैया, हेल्प मतलब पावर किसमें है? पावर आपके लाइफ में नहीं है, पावर इस लाइफ में है मगर इस एटीट्यूड में। ये हेल्पिंग एटीट्यूड जो है इसमें बहुत बड़ा पावर है। और दोस्त अनफॉर्चुनेटली, जैसे मैं बार-बार कहता हूं, ये हेल्पिंग एटीट्यूड खत्म होते जा रहा है, क्योंकि वेस्टर्न कल्चर हमें एक चीज सिखाना चाह रहा है, बी प्रोफेशनल।
वेस्टर्न कल्चर है ये, बी प्रोफेशनल, बी प्रोफेशनल, ये, ये इंडियन कल्चर का बात नहीं है। ये जब से कॉर्पोरेट कल्चर और western tie pant suit boot लगा के जब से हम लोग सोचे हैं कि अब हम बड़े बाबू बन गए हैं, तो बी प्रोफेशनल होने का ये मतलब नहीं है कि हम नॉन इमोशनल हो जाएं। बट दोस्त, ये जितना प्रोफेशनलिज्म का जो नियम है, ये प्रोफेशनलिज्म के नियम जो चलते हैं, ये चलते हैं रूल्स पे, और ऐसा रूल्स आपको बना देगा, इस तरीके से जकड़ देगा आपको, इस रूल के अंदर घेर लेगा कि आपका इमोशंस का कोई स्पेस ही नहीं है। They do not make rules keeping emotions in mind, emotions को एक्सक्लूड करते हैं उन लोग। तो इंसान धीरे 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 चाह के भी वो हेल्प करने का सोचता भी नहीं है, क्योंकि उसको मालूम है कि जितना मैं रूल्स फॉलो करूंगा उतना ही ये रूल्स मेरे को हेल्प करेगा। किसको हेल्प करेगा? मेरे को। मेरे को हेल्प करेगा कौन? रूल्स फॉलो करूंगा तो। तो इसका मतलब आप क्या बन गए? आप बन गए रूल्स के गुलाम। गुलाम, रूल्स के गुलाम आप बने, और आपके अंदर से हेल्प अदर्स का एटीट्यूड खत्म हो गया। And you start feeling lonely कि मैं अकेला हूं, मैं अकेला इतना बोझ कैसे उठाऊं, मैं अकेला परेशान हूं। तो जिंदगी जो है, इसीलिए सुसाइड का रेट्स बढ़ते चला जा रहा है। पहले ऐसा नहीं था, पहले कोई इंसान अकेला तो नहीं था, लोनली तो नहीं था, वो एक दूसरे के साथ अपना जिंदगी शेयर करता था, पड़ोसी के साथ शेयर करता था, रिश्तेदार के साथ शेयर करता था। पर देख लो मेरे दोस्त, ये बी प्रोफेशनल के चक्कर में आज, आज के दिन में we don't have, uh, friendly relations with our neighbours, with our relations. बड़ा मुश्किल हो रहा है ये। और हम हो गए हैं एब्सोल्युटली सेल्फिश। रिलेशन उसी से बनाओ, उसी समय तक बनाओ जब तक एक होता ना कि एक टैप है और मैं एक बाल्टी लेकर खड़ा हूं कि भैया तू नल खोल तो मैं इस बाल्टी भर लूं, तो जब तक तेरा नल ऑन है तब तक मैं तेरे साथ हूं, तूने नल बंद किया तो मैं भाग जाऊंगा किसी और नल के पास अपना बाल्टी लेकर। तो ये रिश्तेदारी गलत है। तो अब आप ये पूछिए कि सर तो फिर रिलेशनशिप का सही मायना क्या है? रिलेशनशिप का सही मायने भी बता दीजिए सर, जब आप इतना कुछ बता रहे हैं तो। दोस्त, रिलेशनशिप में जब भी कोई भी रिश्ता जब हम बनाते हैं तो उस रिश्ता में व्हाट इज द आइडियोलॉजी, हर रिश्ता के पीछे भी एक कॉन्सेप्ट होता है ना। So my concept is to share whatever I have. मतलब मेरा कॉन्सेप्ट है, मेरे पास जो है मैं शेयर करूंगा। My concept is not to take from you. जब भी इस आइडियोलॉजी पर रिश्ता बनेगा, देखो वो रिश्ता हमेशा लंबा चलेगा, वो रिश्ता अमर होगा। क्योंकि आपको मज़ा किस में आ रहा है? ले के नहीं, मज़ा आ रहा है दे के, दे के, दे के। और यही मज़ा जैसे आपको आ रहा है, ए एंड बी के बीच में रिश्ता है, ए को मज़ा मिल रहा है शेयर करके, कुछ दे के, और बी भी वैसा ही है, बी को भी मज़ा मिल रहा है कुछ ए को दे के। तो दोस्त मिल तो दोनों को रहा है, समझिए मेरा बात, ए एंड बी ये दोनों एक दूसरे को दे रहे हैं, बट एटीट्यूड क्या है, कॉन्सेप्ट क्या है पीछे में, मेरे को इसको देना है, बी बोलता है मेरे को इसको देना है। तो ये रिश्ता का बुनियाद ही अलग है दोस्त। अब यहीं पर एटीट्यूड क्या है, शेयर नहीं करना है, लेना है। अब ए सारा दिन प्लानिंग कर रहा है, ए बी से हमको लेना है, बी सारा दिन प्लानिंग कर रहा है, ए से हमको लेना है। तो ए क्या बोलता है, अच्छा बी से तो मैं लूंगा बट मैं ए को दूंगा नहीं, बी से मैं लूंगा बट मैं बी को दूंगा नहीं। अब बी बोलता है मैं ए से लूंगा बट मैं ए को दूंगा नहीं। तो दोस्त, अ, सोच लो, तो this relation is tug of war, रस्सी पे खिंचाई चल रहा है। सो मैंने बहुत कुछ बताया है दोस्त, बहुत कुछ बताया है, छोटी सी बात थी, बट अगर आप समझ जाओगे तो देखो जिंदगी बदल जाएगी। ठीक है जी, आगे चलते हैं। सो रिप्लेसमेंट वाला बात हमने शायद कर लिया है, ठीक है। रिप्लेसमेंट में हम बोल रहे थे कि generation of adequate funds in the hands of the business for replacement of the asset at the end of the useful life. Depreciation is a good indication of the amount an enterprise should set aside to replace a fixed asset after its economic useful life is over. ठीक है जी। However, the replacement cost of a fixed asset may be impacted by inflation. हाँ, हो सकता है रिप्लेसमेंट, अ, हम खरीदे थे मशीन 1 करोड़ का, बट आज जब हम इसको चेंज करने जा रहे हैं तो ये हम खरीदे थे 2005 में, भैया आज है 2015, तो ये 1 करोड़ का मशीन आज हो गया 2 करोड़ का। क्यों हो गया? क्योंकि महंगाई बढ़ गई है, इन्फ्लेशन, महंगाई बढ़ गई, इसे इन्फ्लेशन कहते हैं। यार अदर टेक्नोलॉजिकल चेंजेस, भाई टेक्नोलॉजी चेंज हो गया। पहले इसमें जो कंपोनेंट्स थे वो जिस पार्ट का बनता था वो प्लास्टिक का बनता था, बट आज मेटल का बनता है, तो कंपोनेंट्स चेंज है तो उसके कारण भी हो सकता है। तो चलिए पॉइंट नंबर 4 पे आ जाते हैं, ascertainment of true cost of production.
For ascertaining the cost of production, it is necessary to charge depreciation as an item on the cost of production. Further, depreciation is a non-cash expense. मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि बट Depreciation में तो कोई खर्चा तो हो नहीं रहा, it is a non cash expense. जब हम प्रॉफिट एंड लॉस में बनाते हैं तो प्रॉफिट एंड लॉस में सैलरी लिखते हैं तो पैसा मेरा आउटफ्लो हुआ है, इलेक्ट्रिसिटी लिखते हैं तो पैसा मेरा आउटफ्लो हुआ है। जब हम Depreciation लिखते हैं तो भाई Depreciation का पैसा किसको देते हैं सर? किसी को तो नहीं देते हैं। अरे बेटा, एसेट साइड में जब कैश था आपके पास 1 करोड़ और आपने मशीन खरीदा फर्नीचर 50 लाख का, तो ये कैश 50 लाख हो गया, तो पैसा तो आउटफ्लो हो गया ना उस समय। तो उस समय जो आउटफ्लो हुआ है उसी को हम लोग धीरे-धीरे यहाँ पर आके लिख रहे हैं। मतलब आउटफ्लो हो चुका है, हुआ हुआ आउटफ्लो को इंस्टॉलमेंट में दिखा रहे हैं, ठीक है। 50 करोड़ का आउटफ्लो जो बैलेंस शीट में था उसको धीरे-धीरे प्रॉफिट एंड लॉस में ला रहे हैं। So depreciation is a non cash expense. तो मैं आपको ये समझाना चाहता हूं कि non cash expense in relation to the profit and loss statement, क्योंकि जब हम Depreciation को प्रॉफिट एंड लॉस में लिखते हैं तो उस समय, उस समय, उस साल, उस year, that year, that year, that particular year आपका कैश आउटफ्लो नहीं हुआ था, बट कैश आउटफ्लो हुआ था। अगर हमने एसेट 2005 में खरीदा था तो उस समय कैश आउटफ्लो हुआ था, बट उस समय भी जो कैश आउटफ्लो हुआ था उसका इंपैक्ट हमने प्रॉफिट एंड लॉस में नहीं दिखाया था, उसका इंपैक्ट हमने बैलेंस शीट में दिखाया था। तो जब with respect to profit and loss account हम कहते हैं it is a non cash expense, depreciation is a non cash expense, but दोस्त पैसा लगा था, ठीक है, it is a non cash expense, non cash expense and unlike other normal expenditure, wages, rent, etc., does not result in any cash outflow. Further depreciation by itself does not create funds. It merely draws attention to the fact that out of the gross revenue receipts, a certain amount should be retained for replacement of assets used for carrying an operation. तो एक तरीका का एक सिंपल मैसेज है कि देखो भैया, पैसा बचा के रखो, पैसा बचा के रखो, पैसा दोबारा लगने का चांस है क्योंकि मशीन का हालत खराब है, दोबारा पैसा लगेगा। सो दोस्तों अभी के लिए यहीं तक, फिर कंटिन्यू करेंगे। सो अपना ख्याल रखिए, ध्यान रखिए, और जैसे मैंने आपको लास्ट टाइम कहा था, अगर हो सके, अगर हो सके, क्यों भैया मैं तो चाहता हूँ करो ऐसा, प्लीज़ आपको करना चाहिए। क्या करना चाहिए सर? कुछ खास नहीं, अगर आपको क्लासेस अच्छे लग रहे हैं तो गूगल में जाइए, गूगल में BACA classes लिखिए, उसमें रिव्यूज़ क्लिक करिए, फिर आपके पास एक कॉलम आएगा रेट एंड रिव्यू। रेट कर सकते हैं आप 1 star, 2 star, 3 star, 4 star, 5 star. आज तक का हमारा लगभग 200 लोगों ने रेटिंग दी है। 200 में से लगभग 195 people have given us 5 star rating. So thank you very much all those guys. और रिव्यू में आप अपना कुछ 2-3 लाइन लिख सकते हैं, दैट इज़ योर इमोशंस। आपका इमोशंस शेयर करिए, मैं पर्सनली देखता हूँ और मैं बहुत खुश होता हूँ। सो अगर आप थोड़ा सा खुशी मेरे को देना चाहते हैं तो ये काम करेंगे तो मैं बहुत खुश होऊंगा। और एक काम कर सकते हैं आप, और एक छोटा सा काम कर सकते हैं। गूगल का जो प्ले स्टोर है, प्ले स्टोर में हमारा bacaclasses का ऐप है, bacaclasses का ऐप है, ऐप, उस पर भी आप रेटिंग कर सकते हैं दोस्त। और आप चाहो तो हमारा फेसबुक का जो पेज है उस पर भी जाके आप रेटिंग एंड रिव्यू दे सकते हैं। ये रेटिंग रिव्यू से देखो क्या होता है ना, थोड़ा सा विश्वास बनता है मार्केट में, लोगों को पता चलता है कि भाई आप मेरे से प्यार करते हैं और हम आपको प्यार करते हैं और हम अच्छा काम कर रहे हैं। तो बुरा खबर तो बहुत जल्दी स्प्रेड करता है, बट अच्छा खबर थोड़ा स्प्रेड होने में टाइम लगता है। ऐसा क्यों सर, बुरा खबर जल्दी स्प्रेड होता है अच्छा खबर? क्योंकि इंसान का फितरत हो गया fear, we are exaggerating fear, ठीक है। डरने वाला काम जो है वो तुरंत हम लोग फैलाते हैं, अरे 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 अरे। बट गुड जो है, गुड से भरोसा थोड़ा कम होते जा रहा है और फियर को हम लोग ज़्यादा वैल्यू दे रहे हैं। तो इफ यू थिंक कि bacaclasses गुड नहीं, it's super good and it's best, तो ये भी जिम्मेदारी आप लोगों की है कि इस बेस्ट चीज़ को थोड़ा सा स्प्रेड करें, सो दैट अगर आपको हेल्प मिल रहा है हमसे तो इतना सेल्फिश मत बनो दोस्त कि ये हेल्प सिर्फ आप अपने आप ही रखो, ट्राई टू स्प्रेड इट। और हमको क्या फ़ायदा, उन लोगों का लव मैसेजेस मिलेगा मेरे को, उनसे भी रेटिंग्स मिलेगी, उनसे भी प्यार भरा इमोशंस मिलेगा, तो थोड़ा सा हमको भी अच्छा फील होगा। सो चलो दोनों का काम हो रहा है। हाँ, एक और बात, एक और बात, ये सब यूट्यूब में देखो सैम्पल वीडियोस है हमारे, बट सैम्पल वीडियोस भी हम कंजूसी नहीं करते, हम पूरा पूरा वीडियोस डालते हैं कि आप आराम से एटलीस्ट अगर 12 चैप्टर है तो 3 चैप्टर अगर हमने यूट्यूब में डाला है तो वो 3 चैप्टर हमने 100% डाला है, ताकि ये 3 चैप्टर का कॉन्सेप्ट तो आपका ज़बरदस्त क्लैरिटी के साथ क्लियर हो जाए। और अगर आपको लग रहा है कि ये 3 चैप्टर सर ने बहुत अच्छा पढ़ाया है, तो कुछ बच्चों को लगता है अच्छा ये ईजी वाला चैप्टर है जो सर को अच्छे से आता है, तो उसको तो उन्होंने यूट्यूब में डाल दिया है। बाकी जो 9 चैप्टर्स है जो डिफ़िकल्ट वाले होंगे, क्या पता सर को वो भी अच्छे से आता है क्या नहीं आता। और फिर कुछ बच्चे पूछते सर ये चैप्टर क्यों नहीं डाला, उसको भी डालिए। तो दोस्त यूट्यूब में अगर सारे 100% हम लेक्चर्स डाल देंगे तो वो कॉपी हो जाएगा, ठीक है। तो ये लेक्चर्स जो है यही हमारा इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है।
ये लेक्चर्स ही हमारा इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है दोस्त। अगर आपके पास घर पे पचास लाख रुपया कैश रखा हुआ है तो पचास लाख का पचास लाख आप पूरा गांव को डिस्ट्रीब्यूट नहीं करोगे दोस्त। करोगे क्या? नहीं करोगे। सो, मैंने क्या किया है, मैंने कुछ twelve, twenty, thirty, forty percent तक हमने लेक्चर्स यूट्यूब में डाला है। डालने का वजह क्या है? भाई डालने का वजह है कि बच्चों को पता चले कि भाई B A C A classes का क्वालिटी क्या है, what is the quality of B A C A classes. अगर आपको हमारा क्वालिटी पसंद आ रहा है, अगर आपको हमारा क्वालिटी पसंद आ रहा है तो मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि we will be better than any face to face classes. कैसे दोस्त? आप अपने हिसाब से, अपने स्पीड में, अपने घर पे पढ़िए आराम से, योर होम। कोई डाउट्स है तो WhatsApp ग्रुप है हमारे पास, उस पर आपको ऐड कर देते हैं। हमारा एल एम एस सिस्टम है जहाँ पूरा क्विज है, एक एक चैप्टर का क्विज है, वो भी icai के क्वेश्चंस का। क्विज में आपका क्या रिपोर्ट है वो आपके पास भी जाता है और हर एक स्टूडेंट का रिपोर्ट मेरे पास भी आता है। तो मैं समझ लेता हूं कि कौन सा बच्चा कितना स्ट्रांग है, उसको कहाँ प्रॉब्लम्स फेस हो रहा है, तो मैं उस बच्चे को अलग से पर्सनली फोन करके उसके डिस्कशन करता हूं। मेरा काम है हर एक बच्चे से पर्सनलाइज्ड डिस्कशन, क्योंकि मेरे पास पूरे टूल्स है। टूल्स वैल्यू किसका पता दोस्त? जिंदगी में ह्यूमंस ने एक ऐसा काम किया है जो एनिमल्स नहीं कर पाए हैं। क्या कर, ह्यूमंस के पास टूल्स है और पावर जो है वो टूल्स में है। ह्यूमन के पास जो टूल्स है, कैसे सर? एक छोटा सा स्क्रू है, छोटा सा स्क्रू है, आपको ये स्क्रू को कहीं कसना है, तो ये हैंडल है, ये अलमीरा का ये डोर है, इस पे एक दो स्क्रू लगाओगे तो ये, ये, ये एकदम हमेशा के लिए ठीक रहेगा। बट स्क्रू लगाने के लिए you need a screw driver. अब इमेजिन करो आपके पास स्क्रू ड्राइवर नहीं है, बहुत पैशन है आपके पास, बहुत एनर्जी है, but all what you need is no passion, no energy, all what you need is a simple screwdriver. ठीक है, screwdriver of the same size, same size of the screw. तो ये काम दो मिनट का है और कितना इजी है।
बट दोस्त आप अपने नेल्स को यूज कर रहे हो, you are not having a screwdriver, you are using your nails, you are using your teeth, you are using all your energy, फिर भी ये स्क्रू आप नहीं कर पा रहे हो। तो इसका मतलब ये है कि दोस्तों मेन चीज़ है टूल्स, और टूल्स में भी दोस्त मेन चीज़ है right tools, right tools, right tools which suits you. आपका स्क्रू इतना बड़ा है तो स्क्रू ड्राइवर भी उतना बड़ा चाहिए आपको, राइट। सो अगर आपको लगता है कि yes B A C A classes के पास वो स्क्रू ड्राइवर है जो आपके स्क्रू को टाइट कर सकता है, तब तो दोस्त कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। और अगर आपको लगता है कि नहीं भाई बी ए सी ए का जो स्क्रू ड्राइवर है वो मेरे से मैच नहीं करता है, तो भाई B A C A is not suitable to you. But हमारा कोशिश क्या रहता है दोस्त, हम ऐसा स्क्रू ड्राइवर बना रहे हैं, हमारा कोशिश ये रहता है कि भाई हम एकदम लोएस्ट लेवल को ध्यान पे रख के पढ़ाएँ। कोचिंग सेंटर में क्या होता है, एक तो उनको हाई स्पीड में काम करना होता है, टाइम उनके पास कम रहता है, तो वो बेसिकली जो बहुत इंटेलिजेंट बच्चे हैं उनका पूरा कोर्स पैटर्न उस इंटेलिजेंट बच्चों को टारगेट किया जाता है। भाई बोलते हैं कि जो घोड़ा दौड़े हम तो भैया उन्हीं घोड़े के साथ हैं, क्योंकि हजार बच्चा उस कोचिंग सेंटर पे है, बट डेढ़ सौ बच्चा ज़रूर ऐसा है जो बहुत इंटेलिजेंट है और उनको सब कुछ समझ में आ रहा है, और ये डेढ़ सौ बच्चा में कोई ना कोई रैंक होल्डर भी रहता है। तो ये कोचिंग सेंटर हर साल क्या करेंगे, इन डेढ़ सौ बच्चों को हाईलाइट करेंगे। इन डेढ़ सौ बच्चों को देख के वो साढ़े आठ सौ बच्चा जिनको कुछ नहीं भी समझ में आया, बट उनको ये लगता है कि अच्छा नहीं नहीं ये कोचिंग सेंटर अच्छा है, क्योंकि देखो इस कोचिंग सेंटर से ये रैंक लेकर आए हैं ये डेढ़ सौ बच्चे। बट ये आठ सौ पचास बच्चे जो फेल हो गए हैं, इनका जो सपना है, ड्रीम है, ये अधूरा रह जाता है, क्योंकि इनके पास जो स्क्रू ड्राइवर है वो मिसमैच हो रहा है। तो दोस्त मैं जो काम कर रहा हूं, विश्वास करो, मैं स्क्रू ड्राइवर जो बना रहा हूं ये एक सौ पचास बच्चों के लिए नहीं बना रहा हूं। जो सुपर इंटेलिजेंट बच्चे हैं मैं उनको स्क्रू ड्राइवर नहीं दे रहा हूं, क्योंकि भाई उनको स्क्रू ड्राइवर देने के लिए तो बहुत सारे कोचिंग इंस्टीट्यूट्स हैं। तो मैं स्क्रू ड्राइवर बना रहा हूं इन आठ सौ पचास बच्चों के लिए, और इतना कंफर्टेबल लेवल पे बना रहा हूं, इतना प्यार से बना रहा हूं, क्योंकि आपके ऊपर फोकस नहीं है। मैं देख रहा हूं कि इंडिया पे जितने भी face to face coaching centre है, they are all focusing on this one hundred and fifty. तो दिस अ ह्यूज मार्केट। देखो मैं व्यापारी हूं भैया, मैं सर्विस भी दे रहा हूँ, बट मेरे पास बिजनेस सेंस भी है, because I am an entrepreneur. तो मैंने देखा कि ये 850 बच्चे जिनको कोई ध्यान नहीं दे रहा है, तो यार ये बच्चे तो भैया एकदम परेशान हैं और इनको कोई देख भी नहीं रहा है और एक्सपेक्टेशन सबको है इनसे, राइट। और ये इन बच्चे के पास लगन है, ये बहुत कुछ करना चाहते हैं, बट इनके पास बेस कमजोर है, इनका बेसिक्स कमजोर है, इनको बचपन में अच्छे टीचर्स नहीं मिल पाए हैं, इनको अच्छा स्कूल नहीं मिल पाया है, बट एनर्जी बड़ा हाई है। बट एक बात बताओ, हाई एनर्जी से काम होगा या राइट टूल्स से काम होगा? राइट टूल्स मिल जाए, स्क्रू ड्राइवर मिल जाए आपको और आपके पास ताकत है तो फटाफट काम हो जाएगा, राइट। तो राइट टूल्स मेरे ख्याल से bacaclasses is absolutely right tools for students जो 50% लेकर आके स्ट्रगल कर रहे हैं या 80%, 50 टू 80% वाले जो बच्चे हैं दोस्त, क्योंकि मैं लेक्चर बनाता हूं ध्यान में रख के इन 50% वालों को, एकदम इनको ध्यान पे रख के बनाता हूं। तो जो बच्चे 90%, 95% वाले हैं दोस्त, आपको तो हेल्प करने वाले बहुत लोग मिल जाएंगे और आप लोग तो इतने स्मार्ट होते हैं कि सेल्फ स्टडी पे भी आप लोग काम कर लोगे। तो सेल्फ स्टडी अगर ये 95% वाले बच्चे करते हैं तो उनको कोई कोचिंग सेंटर का दरकार नहीं, they will crack. और एक फंडा क्या है, प्रॉब्लम क्या है हमारे देश में, अब कुछ बच्चे जिनका बेसिक्स कमजोर है, they are weak student, force to do self study. तो दो चीज है, वीक बच्चे जो हैं, अब वीक बच्चे हैं, देखो ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूं, बच्चा वीक है बट बच्चे के पास मनी है, बच्चे के पास नो मनी, मनी वाला बच्चा जो है वीक है बट मनी है उसके पास, वो कोचिंग सेंटर पे जाता है, चालीस हजार रुपया तक दिया बच्चा ने, मेरे पास है काफ़ी बच्चे जिसके पास पैसा है, वीक है मगर चालीस हजार रुपया देने के बाद भी उसको bacaclasses का ही मदद मिला है। मेरे पास फ़ोन आते हैं बच्चों का, बोला सर चालीस हज़ार रुपया दे दिया, कुछ समझ में नहीं आ रहा, bacaclasses का वीडियो यूट्यूब में देखा तो लगा कि yes life is good, CA foundation easy है, यहाँ जा रहे हैं तो लग रहा है माई गॉड डिफिकल्ट है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। तो देखो हो क्या रहा है, ये चालीस हजार रुपया देकर भी इनको मदद मिल रहा है BACA classes से और हमसे मदद मांगते हैं फ्री में कि सर पैसा तो यहाँ दे दिए हैं, तो सर आप हमसे प्लीज़ पैसे मत मांगिए। ठीक है जी। अब ये जिनके पास पैसे नहीं है, नो मनी, अब नो मनी वाले बच्चे जो हैं ये सेल्फ स्टडी करना चाहते हैं, बेस वीक है। सेल्फ स्टडी करने का मतलब इनके पास स्क्रू ड्राइवर नहीं है, नो स्क्रू ड्राइवर। पैशन बहुत है, passion very very high, dream पूरा करने के लिए energy very very high. But दोस्त मैं वापस से बोल रहा हूं, without proper tools, without proper guidance it becomes difficult. So दोस्त ये नो मनी वाले जो सेल्फ स्टडी कर रहे हैं इनको भी अल्टीमेटली हेल्प चाहिएगा BACA classes का। सो हम जितना हो सकता है हम अपने फीस स्ट्रक्चर को भी वैसा बनाए हैं। कुछ हम सेवन डे ट्रायल दे रहे हैं, फिफ्टीन डेज ट्रायल दे रहे हैं, कम फीस रख रहे हैं। तो उसके लिए आप हमारा फीस स्ट्रक्चर वीडियो आप देख सकते हो, यूट्यूब में ही अपलोडेड है, फीस स्ट्रक्चर फॉर मई 2019 बच्चा। सो कुल मिला के ये जो एनालिसिस मैंने बताया है, ये मैंने बताया है स्टूडेंट्स इंटरेक्शन के बाद, मैं अपने मन का बात नहीं बता रहा हूँ, ये बच्चों से इंटरेक्शन करने के बाद ये जो मैंने एकदम दिल से फीडबैक दिया, कोई घमंड नहीं कर रहा हूँ। और मेरे ख्याल से ये आप लोग भी अग्री करेंगे क्योंकि, अ, यूट्यूब में आप लोग फॉलो कर रहे हो, देश में क्या हो रहा है ये भी आप लोगों को पता है। icai के स्टडी मटेरियल को एक एक वर्ड एक्सप्लेनेशन का जिम्मेदारी हमने उठाया है और जिम्मेदारी बहुत बखूबी निभा रहे हैं और आप लोगों को पता भी चल रहा है और आप लोगों को समझ भी आ रहा है। ऐसा नहीं कि समझ नहीं आ रहा कि सर आप जो पढ़ा रहे हो समझ में नहीं आ रहा है। और क्यों नहीं समझ में आएगा? क्योंकि हम तो डे टू डे जिंदगी को ध्यान में रखते हुए पढ़ा रहे हैं, एकदम ईजी लैंग्वेज ईजी एग्जाम्पल पे पढ़ा रहे हैं। सो बस आप लोगों का प्यार मिलते रहे, आशीर्वाद मिलते रहे, स्प्रेड करिए। बट एक प्रॉब्लम हो जा रहा है कि nobody wants to give money to BACA classes. ये पैसे वाले लोग चालीस हजार तीस हजार रुपया दे दिए कहीं और, अब हमको बोलते फ्री में पढ़ाइए। ये बच्चे जिनके पैसे नहीं है ये बोलते फ्री में पढ़ाइए। तो दोस्त पैसे वालों का पैसा मेरे को मिले तो चलो, जिनके पास पैसा नहीं है उनको भी फ्री में दे दिया तो भी चलो मैनेज हो सकता है। पैसे वालों का भी पैसा नहीं मिलेगा और फ्री वाले का तो चलो पैसा नहीं मिलता तो समझ में आता है। तो दोस्त ये न्याय आपको करना है, इंसाफ आपको करना है। तो people who, those who have money, those who are willing to spend money here and there, They can be made understood कि भाई is it really worth, is it really worth just because ये ऑनलाइन लेक्चर्स है। क्योंकि कुछ बच्चों को लगता है नहीं सर ये ऑनलाइन लेक्चर्स है ना सर, तो घर वाले बोलते हैं ऑनलाइन के चक्कर में मत जाओ, कोई कोचिंग सेंटर पे चले जाओ, कोचिंग सेंटर पे जाके पढ़ाई करो। तो उस कोचिंग सेंटर का मॉडल में क्या होता है ना, एक तो कंटिन्यूअस पढ़ाएँगे वो लोग, कंटिन्यूअस कंटिन्यूअस दो घंटे तक टीचर बोले जा रहा, बोले जा रहा, बोले जा रहा, क्योंकि वो टीचर को दस साल का एक्सपीरियंस है बोलने का, ठीक है, उसका एक एक कॉन्सेप्ट रटा हुआ है, वो फटाफट फटाफट दो घंटे तक नॉन स्टॉप बोल रहा है। मैं आपको क्या बोलना चाहता हूँ, जो ह्यूमन ब्रेन है, जो अपना ह्यूमन ब्रेन है दोस्त, ह्यूमन ब्रेन लगभग सात मिनट तक तो कोई भी चीज को सुनता है, समझता है, उसके बाद ये ब्रेन जाम हो जाता है, ट्रैफिक सिग्नल जैसे होता है ना, रोड जैम। तो सात मिनट के बाद मैं अपने बच्चों को बोलता हूँ take a rest of minimum two minutes. सात मिनट नहीं तो आठ मिनट पढ़ लो और दो मिनट का रेस्ट ले लो। तो दो मिनट का रेस्ट लेने से जब दोबारा आप आठ मिनट पढ़ोगे तो आपको समझ में आएगा सब कुछ। ये साइंटिफिक है दोस्त। बट ये चीज़ कंटिन्यूअस जब पढ़ते हैं तो थोड़ा सा फोकस अगर हम लोगों का डिस्टर्ब हुआ तो सर क्या पढ़ाएँ आज पूरे लेक्चर पे नहीं पता, और क्या आपको इसका रिपीट क्लास मिलेगा, दिक्कत है। बट आपके पास हमारा वीडियोस अगर है तो जब इच्छा हो तब पढ़िए, वापस से देखिए, वापस से समझिए। और हमारा ज़बरदस्त एल एम एस सिस्टम तो है ही, और हम खुद संपर्क में रहते हैं क्योंकि हमने वीडियो बना दिया है, तो हमारा काम सिर्फ और सिर्फ बच्चों का प्रॉब्लम सुनना है और उनको सपोर्ट करना है। क्योंकि हम फ्री बैठे हैं, हम तो बोलते हैं आओ बच्चों फ़ोन करो, मैं एकदम फ्री बैठा हुआ हूँ, मेरे को बैचेस पे बैचेस नहीं लेना है, मैंने बहुत मन से एक बार वीडियो बना दिया है। अब मेरा मेन काम है आपके मन की जो डर है उसको ख़त्म करना। So I am absolutely available to take your calls also. ये नहीं कि भाई सर से क्लास ले लिया तो भाई सर से बात नहीं कर सकते, बिल्कुल बात कर सकते हैं, ठीक है। तो चलो दोस्त, मैंने अपना मन का बात शेयर किया। Thank you very much, keep loving me, keep loving B A C A classes. I love you all, take care. Yes friends, so are you ready guys? पढ़ रहे हैं हम depreciation और नेक्स्ट अपने को देखना है factors in the measurement of depreciation. ठीक है, तो बात फोकस किस पे हो रहा है? Depreciation को मेजर करना है। ठीक है जी, depreciation क्या होता है अपने को पता है। अगर ये इतना बड़ा एसेट है तो ये हर साल अगर इमेजिन करो कि ये एसेट का पावर ख़त्म हो रहा है। फर्स्ट ईयर ये एसेट धाएँ ख़त्म, सेकेंड ईयर ये ब्लू वाला ख़त्म, तो कुल मिला के one two three four five six ये एसेट छः साल में ज़ीरो हो जाएगा। ठीक है, अगर हम बोलते हैं ज़ीरो हो जाएगा, इसका मतलब क्या है कि रेसिडुअल वैल्यू ज़ीरो हो जाएगा। बताइए, एसेट ज़ीरो हो जाएगा, रेसिडुअल वैल्यू ज़ीरो हो जाएगा, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता। क्यों सर? अब एक बात बताइए, आपके पास एक गाड़ी है, गाड़ी का इंजन ख़राब हो गया है, गाड़ी का टायर पंचर हो गया है, ओवरऑल गाड़ी को लेकर जितना भी काम होता है वो ज़ीरो हो गया। मतलब इसको गाड़ी बोलने लायक नहीं है। मतलब गाड़ी तो वो है ना, बोलते हैं ना चलती का नाम गाड़ी, जो चले वो गाड़ी, अब ये चलने वाला तो है नहीं। तो ये एसेट जो है गाड़ी, asset is equal to car, ये हो गया अपना ज़ीरो। तो क्या इसका मतलब रेसिडुअल वैल्यू भी ज़ीरो हो गया? नहीं सर, इसको बेचेंगे तो कुछ तो मिलेगा। ठीक है, तो ये कंफ्यूज मत होइएगा कभी भी। नहीं होंगे सर, कभी नहीं होंगे। ठीक है जी, नहीं होंगे तो बहुत ही अच्छी बात है। तो कुल मिला के ये जो एक एक साल जो हम यहाँ देख रहे हैं, this one year is called what? This is called depreciation. ठीक है जी, क्लियर हो गया जी। अब हमको मेजर करना है। ठीक है, तो इसको तो हमने फर्स्ट ईयर का समझ लो ये मेजरमेंट है, सेकेंड ईयर का ये मेजरमेंट है। क्या मेजरमेंट के लिए क्या-क्या दरकार है? एस्टिमेशन। जब भी हम ये वर्ड एस्टिमेशन का प्रयोग करते हैं, इससे एक चीज तो कंफर्म हो गया दोस्त। अब देखो जैसे क्या होता है ना, इमोशंस, क्या इमोशन का हम एग्जैक्ट मेजरमेंट कर सकते हैं? सर आप भी कैसी कैसी बातें करते हो, कभी नहीं कर सकते हैं। तो दोस्त मैं आपको एक चीज़ तो बताना चाहता हूँ, ये मेजरमेंट वाला जो फंडा है कि हर चीज़ को मेजर करो और जिस चीज़ को मेजर कर सकते हैं उस चीज़ को हम कंट्रोल कर सकते हैं। ठीक है, सो किसी भी चीज़ को कंट्रोल करना है तो मेजर करना आना चाहिए। तो ये मेजरमेंट बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है इस जगह पे। और एकदम प्योर एग्जैक्ट कैलकुलेशंस तो हो नहीं सकते हैं क्योंकि ये बात फ्यूचरिस्टिक है, फ्यूचरिस्टिक है, राइट। जैसे कि इमोशंस का अगर हम बात करें, अब फ्यूचर में भाई ये हस्बैंड कितना मेरे को खुश रखेगा जी, हम एस्टिमेट ही कर सकते हैं, और वो भी एस्टिमेट करना भी मुश्किल होता है क्योंकि it's all about human emotions, बहुत मुश्किल है। बट लकीली हम ह्यूमन इमोशंस का बात नहीं कर रहे हैं, लकीली हम तो बात कर रहे हैं सिंपल सा एक एसेट का, ठीक है, एक एसेट का बात कर रहे हैं जिसपे मॉनेटरी मनी का कैलकुलेशन है, तो एक न्यूमेरिकल कैलकुलेशन है यहाँ पर। You can put the calculation in numbers. अब इमोशंस को नंबर में कैसे कन्वर्ट करें, नहीं आता जी, ठीक है। तो यहाँ एसेट है तो एसेट मनी में है, मनी है तो नंबर है, तो नंबर है तो चलो मेजरमेंट है, मेजरमेंट है तो कंट्रोल है। क्या समझ में आ रहा दोस्त? तो एस्टिमेट कर सकते हैं हम लोग, एग्जैक्ट तो नहीं बोल सकते बट एस्टिमेट कर सकते हैं। तो ये बात हुआ एस्टिमेशन। अब कमाल का बात है, देखो अभी मैं बोला कि एस्टिमेट कर सकते हैं बट एग्जैक्ट कैसे बताएँगे। अब ये कैसा लाइन लिख दिया इन्होंने, एस्टिमेशन ऑफ एग्जैक्ट। अरे एस्टिमेशन और exact, oh my god, oh my god. Exact चीज अगर है तो फिर वो एग्जैक्ट है। फिर अंदाज, एस्टिमेट मतलब क्या है? अंदाजा। भैया नमक कितना खाओगे, थोड़ा सा दे दो, दो चुटकी दे दो, अंदाजा। और हम बोलेंगे कि नहीं मेरे को ये एग्जैक्ट, एग्जैक्ट मेरा ये फाइव ग्राम का चम्मच है, इसको एग्जैक्ट दीजिए मेरे को, एग्जैक्ट। तो एग्जैक्ट है तो फिर एस्टिमेशन कहाँ है? तो यहाँ ये लाइन है तो एस्टिमेशन ऑफ एग्जैक्ट। तो भैया मैं तो अचंभा में हूँ, बट भैया रुको आगे पढ़ लो ना, आगे पढ़ लो। तो estimation of exact impossible type का लग रहा है मेरे को ये दोनों लाइन, एस्टिमेट भी और एग्जैक्ट भी। तो क्या हम लोग समझ रहे हैं, क्या हम लोग बातों को समझ रहे हैं, क्या हम लोग शब्दों को समझ रहे हैं, क्या हम लोग शब्द के अंदर घुस रहे हैं? अगर जिस दिन हम शब्द के अंदर घुसना सीख जाए ना दोस्त, आधा काम से ज़्यादा हो जाता है। एस्टिमेशन वर्ड हमने पढ़ा, उसके बाद एग्जैक्ट वर्ड में मेरे को आपत्ति आ गया, ठीक है। तो इसका मतलब हम कितना डीप एनालिसिस कर रहे हैं। सर इतना डीप एनालिसिस करना ज़रूरी है? अरे भाई करोगे तो ज़िंदगी भर दिमाग में सेट रहेगा, ज़िंदगी भर सेट रहेगा दोस्त। आपका दिमाग में कोई चीज़ सेट है तो you know you can keep on writing in the exam paper, कोई टेंशन नहीं है, आइडियाज़ का कमी नहीं है, ठीक है।
क्योंकि रट नहीं रहे हो आप, समझ रहे हो चीज़ों को, आप क्वेश्चन करना सीख रहे हो, सवाल करना सीख रहे हो दोस्त, सिखा रहा हूं मैं आपको। So estimation of exact amount of depreciation is not easy, ठीक है जी, सही है, तो हम अग्री कर रहे हैं कि एस्टिमेशन ऑफ एग्जैक्ट, तो इसका मतलब अगर एस्टिमेशन है तो estimation word itself means it can not be, it can not be exact, तब तो ठीक है, तब तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। तो estimation of exact is not easy. तो भाई कौन सा हम जिद पे अड़ गए हैं भाई कि हमको तो एग्जैक्ट अमाउंट ही दो, कोई जिद पे तो हम अड़े नहीं है, तो तुम भैया ऐसा, ऐसा क्यों बात कर रहे हो? खर्चा हमने ऑलरेडी कर दिया है, दस लाख रुपया का खर्चा हमने कर दिया है। अब भाई कोई बोल रहा है आठ साल चलेगा, कोई बोल रहा है पाँच साल चलेगा, कोई बोल रहा है सात साल चलेगा, तो तीनों अलग-अलग ईयर्स में अलग-अलग Depreciation का वैल्यू आ रहा है, तो एग्जैक्ट तो वैल्यू नहीं आ रहा है, आ भी नहीं सकता है, ठीक है। तो भाई हम समझ गए, हम समझ गए, यहाँ तक तो हम एकदम समझ गए। इतना चर्चा करने के बाद एक चीज़ तो समझ गए कि जब Depreciation चैप्टर से हम डीलिंग करते हैं तो Depreciation चैप्टर में ह्यूमन इंटरप्रिटेशन, ह्यूमन इंटरप्रिटेशन का बड़ा कमाल का योगदान है जी Depreciation में। क्यों, क्यों जी, क्यों जी, क्यों जी? अरे भाई एक इंसान आठ साल बोल रहा है, एक इंसान पांच बोल रहा है, एक इंसान सात बोल रहा है। अब एक इंसान बोलता है स्ट्रेट लाइन मेथड से करेंगे, एक अकाउंटेंट बोलता है नहीं जी wdv करेंगे। सो अलग-अलग लोगों का अलग-अलग इंटरप्रिटेशन है, अलग-अलग इंटरप्रिटेशन है। तो इसका मतलब सेम बैलेंस शीट में एसेट का वैल्यू अगर पांच अलग-अलग लोग अकाउंटेंट है तो पांच अलग-अलग वैल्यूज बैलेंस शीट का मिल सकता है। क्या सोचा था आपने कभी ऐसा? अरे सर इतना तो सोचा ही नहीं डीप में। अरे तो सोचो भाई, अभी सोचने का काम है। जितना बात बता रहे हैं आपको, समझ लीजिए एक चार्टर्ड अकाउंटेंट बनना है दोस्त, इजी नहीं है। चार्टर्ड अकाउंटेंट बनना है तो सोचना आना चाहिए आपको। रटने का काम तो कोई भी कर देगा, कोई भी मुनीम कर देगा, मैं आपको सोचना सिखा रहा हूँ, ठीक है। रट के सीए बनोगे तो बेटा नौकरी से निकाल दिए जाओगे, गारंटी है मेरा। डिग्री रहेगा बट मेहनत करके, रटने में मेहनत किया मैंने, मैंने सारा जीवन रटने में मेहनत किया। बड़े-बड़े कोचिंग सेंटर, नामदार कोचिंग सेंटर को जाके बहुत सारे पैसे दिए, रट रट के, रट रट के, दिन रात रट के सीए का डिग्री लिया, अब सोचा कि सपना पूरा होगा, बट आपका जो बॉस है ना, उसको पहचान है दोस्त, उसको असली सीए और नकली सीए का पहचान है, उसको रटने वाले सीए और दिमाग वाले सीए का पहचान है। क्या आप उतना दूर तक सोचते हो? नहीं सर, हम लोग तो नहीं सोचते हैं। क्या कोई आपको सोचने के लिए मजबूर किया आज तक? नहीं सर, बाकी सब कोचिंग सेंटर तो बोलते हैं आओ मेरे पास कोचिंग लगा लो, सीए का इंटर पास करा देंगे, सीए का फाउंडेशन पास करा देंगे, सीए का फाइनल पास करा देंगे। तो बस हम लोग भी सोचते हैं हाँ भाई एक बार पास हो जाओ, एक बार सीए बन जाओ। भैया सीए बन जाओगे रटने वाले कॉन्सेप्ट पे विश्वास करो, मैं पर्सनली बहुत लोगों को जानता हूँ और कई बार तो न्यूज़पेपर में आर्टिकल्स भी आ चुके हैं, ठीक है, कि भैया सीए बन गए बट इनको कुछ नहीं आता है, बॉस ने नौकरी से निकाल दी। तो ये बहुत बड़ा बेइज्जती होता है सीए इंस्टीट्यूट का भी, और बीच में हुआ था, ठीक है। सो आप लोग कम से कम अपने जीवन में वैसा काम मत करिए। मैं तो बोलता हूँ सिक्स मंथ्स डिले अगर होता हो सपना पूरा करने में, एक रटने वाला सीए और एक समझने वाला सीए, मैक्सिमम डिफरेंस अगर होगा तो छह महीने का डिफरेंस हो सकता है। अगर हुआ तो मैं तो बोलूंगा कि सिक्स मंथ्स एडवांस होगा। मैं तो ये गारंटी के साथ बोलता हूं, जो समझ के काम करेगा वो सिक्स मंथ्स एडवांस होगा, एडवांस। बट मेरी बात अगर किसी को मंजूर नहीं भी हो तो ठीक है भैया, सिक्स मंथ डिले होगा, बट लाइफ लॉन्ग सक्सेस का गारंटी है। तो देख लो भैया, सोच लो, आप लोग सोच लो, आप लोग बहुत समझदार हो, सोच लो। अब इसीलिए मैं नहीं सुधरूंगा। अगर किसी को लगता है भाई सर तो बहुत डिटेल में पढ़ाते हैं, तो भैया अपने को क्या है, कम पढ़ा दूंगा मैं, सिलेबस जल्दी खत्म हो जाएगा, मेरा काम जल्दी खत्म हो जाएगा, बट मेरे को रात को नींद नहीं आएगी कि मैंने ईमानदारी से अपना काम नहीं किया। बेईमानी का पैसा नहीं चाहिए भाई, ईमानदारी का पैसा चाहिए। मैं अपना काम ईमानदारी से करूंगा तो मेरे को सुकून का नींद आएगा कि यस मैंने ईमानदारी से मेहनत की और मेरा काम मैंने ईमानदारी से किया। उसके बाद बहुत लोग तारीफ करते हैं मेरे को, बट पता है दोस्त, मैं एकदम भी उस तारीफ से कैरिड अवे नहीं होता हूँ, और होना भी नहीं चाहिए ना मैं होता हूँ। और मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आप भी कभी मत होइएगा। क्यों नहीं होना चाहिए सर? क्योंकि हम लोग सबको तो भाई तारीफ बहुत पसंद आता है, क्योंकि इस ज़माने में लोग सिर्फ क्रिटिसाइज करते हैं, अगर कोई तारीफ कर रहा है तो बहुत अच्छी बात है। बेटा ये तारीफ के चक्कर में क्या होता है ना, इंसान हवा में उड़ना शुरू कर देता है।
हवा में तो दोस्त पतंग भी उड़ती है, ठीक है, बट पतंग का डोर किसी और के हाथ में होता है। ऊंचा बनना है तो मैं तो बोलूँगा नारियल का पेड़ की तरह ऊंचा बनो, कम से कम वो ज़मीन पे तो अटैच्ड है, ठीक है। तो पतंग की तरह ऊंचा मत बनो, कभी भी कट जाओगे। तो दोस्त इसीलिए अपने को कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि कोई अपने को क्या बोले, अपने को एक ही चीज़ फ़र्क पड़ता है कि मैं अपने आप को क्या बोल रहा हूँ। मैं अपने आप को ये बोल रहा हूँ कि मैं अपना काम बहुत ईमानदारी से कर रहा हूँ। मेरा काम है एक एक चीज़ समझाना, मैं समझा रहा हूँ। बाकी लोगों को अगर शॉर्टकट का बीमारी है उसके लिए भी मैं सिर्फ बोल सकता हूँ, क्योंकि आज के डेट में मैं देख रहा हूँ सबको हड़बड़ी है। You know it's all about fast food, relationship भी फास्ट, एवरीथिंग फास्ट। बट दोस्त आज भी भगवान का सृष्टि का बनाया हुआ नियम में बच्चे तो आज भी नौ महीने में ही पैदा हो रहे हैं दोस्त। That means the law of God has not changed. Humans are creating their own laws, और वो सारे के सारे लॉ बर्बादी के लॉ है, बर्बाद हो रहे हैं। तो भैया हम तो नेचुरल लॉ के हिसाब से चलेंगे। चलो जिद्दी है भैया हम इस मामला में, ठीक है जी। सो आगे चलते हैं। Generally following factors are taken into consideration for calculation of depreciation. तो चलो भैया आइए देख लेते हैं। तो Depreciation में डेप्रिशिएट करते हैं किसको? डेप्रिशिएट मतलब सर एक एसेट जो है अगर उसका वैल्यू दस लाख है तो उसको हम लोग अलग-अलग कितना साल पे चलेगा उसके हिसाब से डेप्रिशिएट करते हैं। यहाँ तक तो समझ में आ गई। अब मेरा ये क्वेश्चन है कि इसका जो वैल्यू दस लाख है, ये दस के जगह दस क्यों है, नौ क्यों नहीं है, ग्यारह क्यों नहीं? अरे सर कमाल की बात करते हैं, जितना में हमने एसेट परचेज किया है, हमने एसेट सर परचेज किया है दस लाख में, तो दस ही लाख ना होगा। अच्छा जी, अच्छा जी, ठीक है जी। तो अब एक बात बताइए, अगर दस लाख होगा तो परचेज किया है दस लाख का, तो इसका मतलब purchase only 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 क्या, ओनली क्या परचेज प्राइस ही इस बक्से में आएगा। लेट्स से ये Depreciation का बक्सा है, Depreciation का बक्से में, अरे जैसे घर पे मम्मी जूस बनाती है ना, मिक्स जूस मिक्सी में, तो मिक्स जूस में क्या सिर्फ और सिर्फ एप्पल आएगा? लेट्स से अगर मम्मी एप्पल जूस नहीं सर, तो और भी बहुत कुछ आएंगे। तो क्या इसमें सिर्फ परचेज प्राइस आएगा या और भी कुछ जुड़ेगा? मैं आपसे ये सवाल कर रहा हूं।
इसका मतलब है देखो Depreciation करना है तो cost of the asset, cost of the asset चलो हमने परचेज किया, हमने कर-, परचेज किया 10 लाख रुपए का, तो ये 10 लाख तो यहाँ आएगा ही आएगा, ठीक है जी, इंक्लूडिंग एक्सपेंसेस फॉर इंस्टॉलेशन। अरे भैया इंस्टॉलेशन का तो 20,000 रुपया लगा था ना, उसको तो हमने Depreciation के भट्टी में नहीं डाला। ओहो नहीं डाला तो गलत हो जाएगा लाला, तब क्या करें सर? तो भैया देखो डालना होगा, इंस्टॉलेशन डालना होगा, कमीशनिंग डालना होगा, ट्रायल रन वगैरह का जो भी खर्चा है डालना होगा, समझे क्या नहीं लल्लू? अच्छा सर इसका मतलब है कि शुरुआती तौर पे हमने एसेट खरीदा नहीं, पर उसके ऊपर फिर भी अब जैसे होता ना यार, एक बात बताओ, 50 लाख का एसेट है, कुछ ट्रायल वगैरह किए, उस ट्रायल में समझ लो हम लोग को ज़्यादा नहीं 20,000 रुपया लगा, खर्चा तो लगा ना। फाइनली हमने 50 लाख का एसेट खरीद लिया, बट उसके पीछे एक्स इंस्टॉलेशन का भी पैसा लगा, समझ रहे हो दोस्त? तो इसका मतलब एक चीज़ तो कंफर्म हो गया कि सिर्फ और सिर्फ Depreciation की भट्टी में सिर्फ कॉस्ट प्राइस नहीं जाएगा, राइट। सो Depreciation का भट्टी में कॉस्ट ऑफ एसेट मैं लिखूं क्यों, यहीं पर जो लिखा हुआ है बस आप उसको डालते रहिए, ठीक है। तो कॉस्ट ऑफ एसेट आएगा, आएगा, इंस्टॉलेशन आएगा, कमीशनिंग ट्रायल रन आएगा, ठीक है। तो इतना कुछ आएगा। क्या आपके दिमाग में सेट हुआ? क्योंकि बुक में तो सब कुछ लिखा हुआ ही है, बट दिमाग में सेट करना ज़रूरी है ना दोस्त। तो मैंने कोशिश करके आपके दिमाग में सेट कर दिया कि इतना कुछ आएगा। हाँ जी सेट हो गया, चलो भैया सेट हो गया तो अच्छी बात है। अब वापस से इसका मतलब देखो ये है Depreciation भट्टी, तो इसमें प्लस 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 तो आ गया, ठीक है। प्लस प्लस आने का समझ लो ये हुआ 55 लाख। अब वापस से अलग-अलग लोग, कोई बोलता है 5 साल, कोई बोलता है 7 साल, कोई बोलता है 9 साल। तो एक तो ये हो गया, इसको अपने कहते हैं Depreciation भट्टी, ठीक है। Depreciation भट्टी में क्या-क्या आएगा वो हो गया। उसके बाद है भैया ये जो यूजफुल लाइफ, यूजफुल लाइफ, अब ये लाइफ कितना होगा, 3 होगा, 5 होगा, 7 होगा, ये भी अपने को देखो, इसमें भी ध्यान दो दोस्त, ध्यान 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 मेरे दोस्त। शुरू में सर आप इतना जो ज्ञान दिए थे ना, अब हमको समझ में आ रहा है सर, आपका ज्ञान कुछ भी व्यर्थ नहीं जाता है सर। अरे भैया व्यर्थ क्यों जाएगा, आज आपने जो सिखा दिया ना सर, अब जिंदगी भर याद रहेगा। पता नंबर कहाँ कट जाता है, कुछ बच्चे लिख कर आएँगे useful life, but BACA classes के बच्चे लिख कर आएँगे एस्टिमेटेड यूजफुल लाइफ। बताइए बच्चे नंबर किसको ज्यादा मिलेगा?
क्योंकि इसमें कीवर्ड जो है, icai का जो आंसर मार्किंग जो है उसमें कीवर्ड पे नंबर मिलता है। कीवर्ड है एस्टिमेटेड, समझिएगा दोस्त। इसीलिए मैंने एस्टिमेटेड का महिमा आपको बड़ा जोर का समझाया कि ये Depreciation का चैप्टर है, नंबर आपको मिलते हैं दोस्त कॉन्सेप्ट पे, समझिए मेरा बात को। अब एक बात बताओ, हम तो सर कॉन्सेप्ट समझ गए हैं, अरे सर आप इतना अच्छा समझाए ना, अरे क्या बात करते सर, हम समझ गए हैं। तो बेटे समझने से तो नंबर नहीं मिलेगा, साबित करना होगा एग्जामिनर को। मैं जो समझा रहा हूं ये अपना सिर्फ 25-50% का ही काम हुआ है। मैंने समझाया, आपने समझा, समझने के बाद उसको रिटेन करना होगा, आपके दिमाग में सेट रहना होगा। और सिर्फ सेट होने से नहीं होगा काम, आपको एग्जाम के पेपर में लिख कर आना होगा, तब जाके काम पूरा होता है। तो मैं आपको बता रहा हूं कि नंबर कैसे मिलेगा दोस्त, सिर्फ कॉन्सेप्ट समझाने से भी नहीं होगा, मेरे को फाइनल बताना होगा कि नंबर कहां मिलता है और नंबर कहां कटता है। ये बात कोई नहीं बताता है, मैं बताऊंगा ना आपको। मैं आपको सीए जो इतना डिफिकल्ट एग्जाम है, मैं आपको उसको एकदम तोड़ तोड़ के इजी करके बताऊंगा। ये मेरा वादा है, ये मेरा वादा है। Ca foundation को मैं वर्ल्ड का सबसे इजी एग्जाम बना दूंगा। Ca foundation, CA intermediate, CA final, एक एक करके आप चलिए बस मेरे साथ। B A C A, you want to be a CA, then you come to B A C A, that's it, कोई टेंशन लेने का नहीं, ठीक है जी। तो एस्टिमेटेड वर्ड का बहुत बड़ा वैल्यू है। क्यों सर? क्योंकि ये भी एस्टिमेट ही कर सकते हैं हम लोग, इसमें भी झमेला हो जाता है। कोई किसी का एस्टिमेट है, रामलाल का एस्टिमेट है 5 साल, मोतीलाल का एस्टिमेट है 7 साल और छगन लाल का एस्टिमेट है 9 साल। ये कौन है मोतीलाल, रामलाल, छगन लाल? अरे भैया हमारे अकाउंटेंट हैं लोग तीनों जन, बहुत ही प्यारे अकाउंटेंट है, जबरदस्त गोल्ड मेडलिस्ट है, गोल्ड मेडलिस्ट, नाम पर मत जाइए, ठीक है, they are all gold medallist. So दोस्त गोल्ड मेडलिस्ट और इनका तीनों का विचार नहीं मिल रहा, अरे नहीं मिल रहा, हो ही सकता है, इसीलिए तो कहते हैं एस्टिमेटेड यूजफुल लाइफ इंपॉर्टेंट है। तो वर्ड एस्टिमेटेड है, तीनों का एस्टिमेट नहीं भी मिल सकता है। अब भैया एक और बात बताइए, अब सर स्क्रैप वैल्यू में भी एस्टिमेटेड, सर ये बात तो हमको नहीं समझ में आया। अरे दोस्त हम बोल रहे हैं कि जो मेरा गाड़ी है, गाड़ी खरीदे हैं हम 2018 में, बेचेंगे 2028 में। अब दोस्त उसका स्क्रैप उस समय क्या होगा अभी से हम कैसे कंफर्म बता दे भाई? Unless and until, unless and until आज के दिन में अगर कोई गाड़ी बाईबैक स्कीम में ले रहे हैं, कंपनी ने पहले ही कह डाला कि ये 20 लाख का गाड़ी आप हमसे खरीद रहे हो, 2028 में इस गाड़ी को हम आपको 3 लाख रुपया में बाईबैक कर लेंगे, तो अपने श्योर है, क्योंकि यहाँ डील पहले से ही हो गया है। तो ये बात मैंने आपको देखो प्रैक्टिकल बात बताई है, सिर्फ किताबी रटने वाली बात नहीं समझाई है, प्रैक्टिकल बात भी हमने बता दी है कि चलो 3 लाख पे बाई बैक है तो अपने को कोई झमेला नहीं है। बट इसमें भी नहीं छगन नहीं, ये कंपनी हमारी गाड़ी को सिर्फ 3 लाख में बाई बैक करना चाहती है छगन, बट मैं आउटसाइड मार्केट में बेचूंगा तो शायद 5 लाख में बिक जाए, शायद 6 लाख में बिक जाए, शायद 5.5 में बिक जाए, या शायद 4 पे बिक जाए, बट 3 से ज़्यादा पे बिकेगी छगन। ओ हाँ जी साहब जी, आप तो ठीक कह रहे हैं साहब जी। तो फिर भी इसमें भी तो एस्टिमेशन आ गया ना, 5 पकड़े, 5.5 पकड़े, 4.5 पकड़े, क्या पकड़े। तो जो भी है ये आपको आपस में घर पे घुस के तय करना होगा जी हम लोग बाहर वाले कौन हैं, एसेट आपका, गाड़ी आपका, एस्टिमेशन भी आपका, समझे दोस्त, एस्टिमेशन भी आपका, तो एस्टिमेशन भी आपका है। ठीक है जी, सब हम ही करेंगे भैया, देखो करना आप ही को पड़ेगा। और मैं आपको सिखा रहा हूँ वर्ल्ड क्लास अकाउंटेंट बनाना, वर्ल्ड क्लास, कोई आपके ऊपर उंगली ना उठा पाए, ये मेरा गारंटी है। Estimated scrap value if any, if any at the end of the useful life, if any. कभी कभी ऐसा होता ना भैया, फेंक दो, मिलना दूर का बात है, विश्वास करो ऐसा भी होता है, ऐसा भी होता है, मतलब मिलेगा दूर, मिलना कुछ नहीं है, बल्कि फेंकने का ना, डिस्पोजल का पैसा लगेगा। कैसे सर? अरे भैया मेरे घर पे एक वॉशिंग मशीन था, वॉशिंग मशीन, उसका इतना हालत खराब हुआ कि किसी को बुलाया, भैया खरीदोगे? हाँ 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 भैया 100 रुपया में बेचेंगे, बट अगर आप बेच भी देंगे 100 रुपया में तो हमको यहाँ से नीचे उतारने का रिक्शा भाड़ा 200 रुपया लग जाएगा, तो छोड़िए ना भैया, आप 100 रुपया देंगे हमको तो बोलिए तो आपका वॉशिंग मशीन ले जाते हैं। बोला हैंग 100 रुपया देना होगा, मतलब डिस्पोजल का पैसा लग रहा है, मतलब इसका मतलब कोई खरीदने के लिए रेडी नहीं है, स्क्रैप वैल्यू 0। समझ रहे क्या नहीं? हाँ जी समझे। तो कभी-कभी ऐसा भी होता है कि एसेट का इतना दुर्गति हो गया है कि इसको कोई खरीदेगा नहीं, रेसिड्यू मतलब स्क्रैप में भी कोई नहीं खरीदना चाहता। ठीक है जी, तो बात तो क्लियर है, बात क्लियर है सर। अभी तक सर 25 मिनट होने को आ रहा सर, आप इतना ही पढ़ाए हैं सर। बस घड़ी देखकर काम करो, समय देखो, टाइम देखो, हाँ यही करो आप लोग, घड़ी देख के पढ़ाई करते हैं, हाँ आपका अच्छा टाइम कभी नहीं आ सकता है। अगर आप चाहते हो कि मेरा अच्छा समय आए तो दोस्त टाइम को भूल जाओ, खो जाओ, खो जाओ मेरे साथ, get lost with me. Where to get lost sir? In the concepts.
जब आप लॉस्ट हो जाते हो ना किसी चीज़ में तो समय का पता नहीं चलता। एक अच्छा मूवी देखते हैं, ज़बरदस्त मूवी, अरे सर पता ही नहीं चला दो घंटा कब चला गया, क्योंकि उसमें आपका इंटरेस्ट रहता है। तो पहले उस इंटरेस्ट को जगाओ, घड़ी देख देख कर मत पढ़ो मेरे भाई। मैं घड़ी देख देख कर नहीं पढ़ाता हूँ, बहुत दिल से, बहुत पैशन से पढ़ाता हूँ, ठीक है। मैं खो जाता हूँ, तो अगर आप भी खोगे तो कुछ पाओगे, ठीक है। तो खोना सीखिए। Get yourself drenched and drowned in the knowledge, in the ocean of knowledge. जितना डीप घुसोगे दोस्त, ये समंदर है, ज्ञान का समंदर है, जितना डीप घुसोगे उतना ही आपको प्रेशियस ज्वेल्स मिलेंगे जिंदगी में, ये वादा है। तो डेप्थ से घबराइए मत, डेप्थ से घबराइए मत। हाँ, एक काम जरूर करिए, ऑक्सीजन सिलेंडर पहन लीजिए, ठीक है, क्योंकि जितना डेप्थ में आता है ना तो सर अरे भाई इतना डेप्थ में आ गए सर, तो डेप्थ में आइए, ऑक्सीजन सिलेंडर पहनिए, टेंशन मत लीजिए, ठीक है जी। तो ऑक्सीजन सिलेंडर कहाँ से आएगा? ट्रस्ट, विश्वास, ठीक है। तो विश्वास ही ऑक्सीजन सिलेंडर का काम करेगा, ठीक है जी। The above mentioned factors, the above mentioned factors can be explained in detail as follows. तो ये डिटेल का पढ़ाई करवाने से पहले मैं चाहता हूं कि ये सेल्फ रीडिंग आप लोग करिए एक बार, ये सेल्फ रीडिंग आप लोग करिए, उसके बाद हम आपको डिस्कस करेंगे नेक्स्ट लेक्चर पे, ठीक है दोस्त। तो ये सेल्फ रीडिंग आपको करना है। सो अलविदा, take care, I love you all, bye bye.